आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। यूं तो bihar में सुशासन वाली सरकार है, यूं तो bihar में जनता का राज चल रहा है, ऐसा हमारे सीएम यानी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कहते हैं। हर एक सार्वजनिक मंचों पर जब जाते हैं तो यही ऐलान करते हैं, इस बात के दावे करते हैं कि bihar में अपराधियों पर कंट्रोल bihar पुलिस प्रशासन द्वारा कर लिया गया है, bihar में अपराधियों पर नियंत्रण bihar सरकार द्वारा कर लिया गया है, bihar में सुशासन की सरकार चल रही है, bihar में सुशासन की गंगा बह रही है, bihar में जनता का राज कायम है, अपराधियों पर अंकुश लगाया जा रहा है। लेकिन आए दिन bihar से ऐसी घटनाएं निकलकर सामने आ जाती है, bihar में आए दिन ऐसी खबरें निकलकर सामने आ जाती है जिसके बाद bihar पुलिस प्रशासन से लेकर bihar सरकार की भद पिटती नजर आती है। अब ऐसे में एक शार्प शूटर ने एक ऐसे, ऐसी राज का खुलासा किया है, एक ऐसी बात कह दी है जिसके बाद bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से लेकर के bihar के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव, इतना ही नहीं bihar पुलिस प्रशासन के मुखिया यानी bihar के डीजीपी आरएस Bhatti तक शर्मसार हो जाएंगे कि आखिर bihar में ये कैसी सुशासन की सरकार, आखिर bihar में ये कैसी जनता का राज, जो या आखिर ये खुलासा क्या है, ये कहानी क्या है, इस खुलासे के बारे में, इस राज के बारे में इस शूटर ने, आखिर वो शूटर कौन है, आइए जानते हैं। बंदी वाले bihar के एक प्रखंड में तस्करी से लाए गए शराब के अवैध धंधे में इतनी कमाई है कि दारू सिंडिकेट पर कब्जा जमाने के लिए आरजेडी के एक नेता ने 60 लाख रुपए की सुपारी देकर शूटर से प्रति, प्रतिद्वंदी तस्कर की कोर्ट में हत्या की कोशिश की। पूरे bihar में 534 ब्लॉक है। bihar के सीएम नीतीश कुमार ने जिस शराबबंदी के लिए सरकार की 4000 करोड़ रुपए की सालाना कमाई को तिलांजलि दी, उस शराब को बेचकर bihar में हर ब्लॉक में कितने नए माफिया बन गए जो करोड़ों की संपत्ति बनाकर बैठे हैं। समस्तीपुर में शराब के अवैध धंधे, धंधे में गैंगवॉर और उसमें पुलिस की मिली भगत की कॉकटेल की ऐसी कहानी सामने आई है कि नीतीश के साथ साथ डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और डीजीपी आरएस Bhatti भी शर्मिंदा हो जाएंगे। समस्तीपुर कोर्ट परिसर में 25 अगस्त को जेल में बंद शराब माफिया प्रभात चौधरी और उसके साथी प्रशांत तिवारी पर पेशी के दौरान तीन शूटरों ने गोली बरसा दी। दोनों को गोली लगी लेकिन जान बच गई। पुलिस ने इस केस में झारखंड की राजधानी रांची से दो शूटर को गिरफ्तार कर लिया। कैलाश मंडल और कृष्णा राय नाम के इन शूटरों ने पुलिस को जब अपने हमले की कहानी सुनाई तो एसपी विनय तिवारी के भी होश उड़ गए।
लड़ाई कल्याणपुर ब्लॉक में शराब के अवैध धंधे पर वर्चस्व की लड़ाई से जुड़ी निकली। प्रभात चौधरी को मारने की सुपारी कल्याणपुर ब्लॉक के पूर्व आरजेडी अध्यक्ष और पूर्व मुखिया रामबाबू राय ने दी थी, जो इलाके का बड़ा शराब माफिया है और प्रभात उसका धंधा खराब कर रहा था। इन शूटर्स ने पुलिस को बताया कि 60 लाख में मर्डर करने का सौदा तय हुआ है और 12 लाख एडवांस में मिली भी गई थी। एसपी विनय कुमार तिवारी को झटका तो तब लगा जब पता चला कि आरजेडी नेता रामबाबू राय को शराब का धंधा चलाने में समस्तीपुर जिले के दो थानेदार पूरी मदद कर रहे थे। एसपी ने कल्याणपुर और चकमहेसी थाना के एसएचओ गौतम कुमार और चंद्रकिशोर टुड्डी को सस्पेंड कर दिया है और दोनों के खिलाफ विभागीय जांच भी शुरू हो गई है। एसपी ने बताया कि रामबाबू और प्रभात चौधरी के बीच कल्याणपुर ब्लॉक में शराब के धंधा पर एक छत्रराज की लड़ाई चल रही थी। रामबाबू राय के गुर्गों ने 25 जुलाई से 10 अगस्त के बीच प्रभात को मारने की कोशिश को ले की, लेकिन नाकाम रहे। फिर झारखंड के शूट, शूटर से संपर्क किया गया। पुलिस ने रामबाबू राय, गुर्गो और शूटर को गिरफ्तार करके केस तो क्रैक कर लिया है, लेकिन ये केस यह बताने के लिए काफी है कि शराब के बाद, शराबबंदी के बाद भी bihar में शराब कैसे बिक रहा है। राजनीतिक संरक्षण न भी हो तो केवल जो नो, जो लोकल नेता हैं, लोकल पुलिस के साथ मिलकर शराब मंगवा रहे हैं, बेच भी रहे हैं। ऐसा नहीं है कि इसमें सिर्फ आरजेडी या जदयू के नेता शामिल हैं। कुछ दिन पहले गोपालगंज की बीजेपी विधायक का देवर शराब की खेप के साथ गिरफ्तार हुआ है। शराब तो बैन हो गई, लेकिन तब शराब के धंधे में लगे कई लोगों ने शराब तस्करी को अपना धंधा बना लिया। सरकार का राजस्व शराब माफिया, पुलिस और उत्पाद विभाग के अधिकारियों की काली कमाई बनकर रह गया। यह व-, यही वजह है कि शराबबंदी सात साल से लागू तो है, लेकिन कोई दिन नहीं बीतता जब शराब बेचने और पीने के आरोप में bihar पुलिस दस बीस लोगों को गिरफ्तार न कर लेती। देखिए, bihar में सात साल से शराबबंदी कानून लागू है। bihar राज्य में कोई शर-, शराब ना पी सकता है, ना बेच सकता है, ना खरीद सकता है, न ला सकता है, ऐसा शराबबंदी कानून कहती है। ऐसा bihar के मुखिया यानी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कहते हैं। लेकिन आए दिन bihar में एक दिन भी ऐसा ना हो जब bihar पुलिस जो है वो एक भी ऐसे लोग को ना पकड़े जो या तो शराब का धंधा कर रहे हों या शराब पीकर कहीं लुढ़के नजर आ रहे हों। बता दें कि bihar में एक ऐसा ही बड़ा खुलासा हुआ है जहां bihar में शराब की तस्करी को लेकर के, उस पर अपना वर्चस्व जमाने को लेकर के एक प्रतिद्वंदी दूसरे प्रतिद्वंदी को कोर्ट परिसर में ही जो है गोली चलवा देता है। हालांकि सामने वाला जो है वो बच जाता है। दरअसल आरजेडी के नेता ने ये पूरा कारनामा किया है। उन्होंने झारखंड से दो शार्प शूटरों को बुलवाया और शराब के धंधे पर अपनी वर्चस्व को कायम रखने के लिए शराब के धंधे पर खुद की जो वर्चस्वता है उसको बनाए रखने के लिए अपने प्रतिद्वंदी के ऊपर समस्तीपुर कोर्ट परिसर में ही गोली चलवा दी। इसका पूरा खुलासा जो है विनय तिवारी यानी एसपी समस्तीपुर द्वारा की जा चुकी है। इसमें आरजेडी के नेता की मिलीभगत, आरजेडी के नेता जो है उन्होंने ये पूरा कारनामा करवाया है। इसका खुलासा पुलिस के द्वारा कर दिया गया है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही और भी वीडियोस अपडेट्स के लिए आप देखते रहे News4Nation.